हलो एवरिवन एस्पेटेवर्स वेरी गुट आफ्टन तो लोफ यो और फर्स्ट आफ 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 लाइक टू रिक्वेस्ट यू प्लीज सब्सक्राइब दी चैनल लाइफ इस ओसम सिविल हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजेगा होस्ट कंस्ट्रक्शन चैनल को और कितना कोस्ट आता है सब्सक्राइब बनाने में क्या इतना साइज जरूरी है या नहीं यह जो डिपेंड करता है लोड पे मतलब कितना मंजिल मंजिल है इस घर का प्लान कितना फ्लोर बनाने वाले है ओनर उस पर डिपेंड रहेगा सब कुछ तो इसी तरह से आपको कंस्ट्रक्शन जोड़े इन फ्यूचर में जान करें चाहिए तो हमारे चैनल को जो है आप लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर देना जैसे कि इस विव में देख सकते हैं यह आल्रडी कंस्ट्रक्शन किया हुआ एक सेपरिट टैंक है जो कि तीन चेंबर है इसके अंदर और इसका डायमेंशन बता दूंगा आप नोट कर लीजिए जैसे कि दिए इसका विट्थ क्लियर स्पैन बता रहा हूं मैं इसका विट्थ है फोर फीट एंट्ट फोर फीट फोर फीट सिक्स इंच है ठोड़ा सा ज्यादा लिया गया विकाउज कर लैन इन फ्यूचर में तो सभी लोगों का मतलब जो भी वेस्ट रहता और सब सब प्रॉपर तरीके से चले जाना बूलके साइज लिया गया और इसका लेंथ है क्लियर स्पैन इनर टू इनर टैन फीट ओके टैन फीट लेंथ है आप चाहें तो टैन फीट सिक्स इंच भी यह वाला जो रहता है न सिंगल एन्फ्रसमेंट बट यहां पर जो दिया गया डबल रेंफ्रसमेंट यह ए और इसका थिकनेश जो लिया गया है तो देखिये ईसका घहराई लेंद्ध बता रहे हो में टोटल डप 10 10 feet maximum 10 feet यह जो है 3-4 floors के लिए बता रहा हूं एक्चुली इससे छोटा रहता है जुस्ट नॉर्मल एक 30-40 हां से यह की मंजिर बना रहता हूं सिर्फ 3-9-8 का लीजिए ओके इसका कॉस्ट आफ कंस्रेक्शन देखिए मैं जब होस्वर्ण से बुचाओं तो एराउंड एराउंड वन लैक तक खर्चा हुआ है इसके लिए आलमुस्ट विकाउज इसका साइज भी आप देख सकते हैं मैसूस कर सकते हैं नौर में लिए दबल रियनफोर्समेंट की सबसे किया गया है एकडम विच्वो विच यह इसका क्लियर सब्सक्राइब मिलता है फिर नेस्ट यहां से भी आपको क्लियर स्पैन मिल रहा है तो सेम इसी तरह इसको कवरिंग अच्छा सा दिया गया है वह एक इंपोरेंट सीसे और यह यह पैन है सेलो टेक्नो टिप आपको देख सकते हैं इसका विड़ जो है इस पैन से भी ज्यादा है लगबग इस को थोड़ा सा रेज किया तो दो भी अच्छा सा गृप पकलेगा स्लैब जो दालते हैं आच्छा गृप पकने को लोगे एक्स्टरा रखा रहा है एंड इसमें यह तीन फीट क्लियर स्पैन मिल रहा है वहां पर भी तीन फीट वहां पे दीन चेमबर वाला है स्प्र टैंक सो कॉस्ट आफ कंस्टुक्शन फॉर सेवर टैंक हमारा मेन टॉपिक और वहां से इनलेट रहेगा वह बैक से यहां से इनलेट होके फिर इसके यहां बें इनलेट इसके नीचे से इधार आएगा उपर जाके आउटलेट हो जाए मदल में यहां बें से इनलेट इनलेट के दचित